Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे PRESCRIPTION के बारे में। तो ये लेक्चर में हम स्टडी करेंगे source of errors in prescription के। PRESCRIPTION जब लिखा जाता है तो उसके अंदर ऐसे कौन से अलग अलग सोर्सेज है कि जिसके कारण उसके अंदर आ सकती है एरर, या फिर जो मिस्टेक्स कई बार होते हैं PRESCRIPTION के अंदर, तो वो उसके सोर्सेज क्या है, कहाँ से ये मिस्टेक्स एंड एरर्स वगैरह जनरेट होती है, तो सभी को हम डिटेल में स्टडी करेंगे ये लेक्चर के अंदर कि जो है part three about the prescription. तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being one lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series and video lecture on app PharmaRocks. तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड कर सकते हैं PHARMAROCKS का Android application Google Play Store पर से, और अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो ये क्वेश्चन को जब समझना है आपको तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि what is prescription. तो PRESCRIPTION के सबसे पहले आपको डेफिनेशन जो है वो पता होनी चाहिए। तो PRESCRIPTION मतलब कि एक रिटर्न ऑर्डर है। ये रिटर्न ऑर्डर कौन लिखता है तो फिजिशियन लिखते हैं। कि फिजिशियन आप कहो, कोई डॉक्टर कहे या डेंटिस्ट कहे या फिर मेडिकल प्रैक्टिशनर, कि जो PHARMACIST को लिखते हैं। तो यहाँ पे देखो कि प्रॉपर किसी पेशेंट को डायग्नोसिस करने के बाद यहाँ पे पेशेंट का कोई नाम लिखते कि लाइक पेशेंट का नाम जस्ट हम यहाँ पे लिखते हैं एज ए बी सी, कोई एड्रेस है उसका एक्स वाई जेड है, और मेडिसिन उसको प्रिस्क्राइब की गई कि लाइक पैरासीटामोल है तो उसकी स्ट्रेंथ यहाँ पे लिखी है five hundred M G, proper one zero one इस तरह से लिखा है, मतलब एक मॉर्निंग में लेगा और एक पेशेंट जो है वो नाइट में लेता है। और फिर लिखा होगा कि सेवन डेज़ के लिए लेनी है या फिर एट डेज़ के लिए कि फिफ्टीन डेज़ के लिए। तो ये एक प्रॉपर एक PRESCRIPTION रिटर्न ऑर्डर बनता है और ये लिखा जाता है बाय फिजिशियन, डेंटिस्ट और मेडिकल प्रैक्टिशनर। किसको लिखा जाता है तो ये PHARMACIST को लिखा जाता है। और वहाँ पे डायरेक्शन रहती है about the compound and dispense of a specific medication for individual patient. तो जो PHARMACIST है वो क्या करेंगे, ये ऑर्डर के अकॉर्डिंग टू जो PRESCRIPTION है ये PRESCRIPTION के अकॉर्डिंग टू प्रॉपर मेडिसिन जो है वो कंपाउंड करेंगे एंड डिस्पेंस करेंगे टू the patient की। जो भी पेशेंट को यहाँ पे जो दवाइयाँ लिखी है वो अच्छे से उसको प्रिपेयर करके देंगे या फिर डायरेक्टली जो PHARMACY के अंदर रहे मेडिकेशन को वो पेशेंट को देंगे एज पर this order की, जिसको हम कहते हैं PRESCRIPTION.
तो PRESCRIPTION का ये डेफिनेशन सबसे पहले आपको पता होना चाहिए। फिर PRESCRIPTION जो है वो डायरेक्ट लिंक बनता है कि ये वाला जो PRESCRIPTION जो यहाँ पे हेल्थ केयर प्रोवाइडर जो लिख रहे हैं तो वो लिंक बनेगा बिटवीन the physician, कि ये हो गए एक पी मतलब कि फिजिशियन, दूसरा पी मतलब कि patient and third P that is a pharmacist. तो ये तीनों के बीच में जो कोऑर्डिनेशन जो तैयार होता है इस तरह से, तो ये लिंक कौन करके देता है, तो यह जो PRESCRIPTION है वो लिंक करके देता है between the physician, pharmacist and patient के, जिसको हम कहते हैं थ्री पीज। यहाँ पे लिखा जाता है इस तरह से थ्री पीज के थ्री पीज मतलब एक पेशेंट है, एक PHARMACIST है और third that is a physician. तो ये तीनों के बीच में जो डायरेक्ट लिंक करके देता है that is our prescription. तो ये एक कॉन्सेप्ट आपको खास अच्छे से याद रखना है। Then prescription is accompanied by direction for the pharmacist to give medicine to the patient. मतलब कि PRESCRIPTION क्यों लिखा जाता है, तो PRESCRIPTION एक रिटर्न ऑर्डर बनता है, साथों साथ डायरेक्शन बनता है PHARMACIST के लिए to give proper medicine to the patient के पेशेंट को जो भी मेडिसिन लिखी गई है PRESCRIPTION के थ्रू वो अच्छे से मेडिसिन जो है वो PHARMACIST देंगे पेशेंट को। सो, हमने सीखा था पार्ट वन एंड टू के अंदर की जो अलग अलग पार्ट्स होते हैं PRESCRIPTION के, तो यहाँ पे भी एक नज़र डाल देते हैं ये लेक्चर के अंदर। तो सबसे पहले क्या होता है, उसका हेडिंग रहता है PRESCRIPTION का। तो हेडिंग के अंदर कौन से पॉइंट इंक्लूड होते हैं, तो यहाँ पे साइड में एक सैम्पल PRESCRIPTION है, उसके ऊपर आप ध्यान दीजिए। तो PRESCRIPTION के अंदर यहाँ पे इस तरह से एक डेट लिखी होती है सबसे पहले कि जो उसका हेडिंग बनेगा कि वहाँ पे प्रॉपर डेट लिखी जाती है। फिर पर्सनल डेटा ऑफ पेशेंट, कि पर्सनल डेटा के अंदर उसका नेम लिख सकते हैं आप, एज, फिर उसका वेट कितना है वो लिखा जाता है, जेंडर भी लिखा जाता है कि मेल फीमेल, फिर बॉडी। दूसरा जो पार्ट है PRESCRIPTION के जिसको हम बॉडी कहते हैं, तो बॉडी के अंदर सुपरस्क्रिप्शन सबसे पहले, तो उसके अंदर यहाँ पे ये आर एक्स लिखा है सुपरस्क्रिप्शन के अंदर। फिर आएगा इंस्क्रिप्शन कि जिसके अंदर जो मेडिकेशन है कि पैरासीटामोल है, स्ट्रेंथ पाँच सौ एम जी, तो वो हो गया उसका इंस्क्रिप्शन। फिर आएगा सब्सक्रिप्शन कि जिसके अंदर कितनी टैबलेट देनी है, मतलब कि क्वांटिटी की टैबलेट पैरासीटामोल तो दस टैबलेट देनी है। फिर आएगा क्लोजिंग, तो क्लोजिंग के अंदर आप देखो तो signature of patient and signature of a physician. फिर यहाँ पे देखो बी I D कि कितने दिन तक लेनी है, तो पाँच दिन तक। तो देखो यहाँ पे इस तरह से जस्टिफिकेशन हो गया प्रॉपर कि पाँच सौ एम जी का पेशेंट को टैबलेट लेना है, कितनी टैबलेट लेनी है दस, कितने दिन तक लेनी है पाँच दिन तक, बी I D मतलब कि बीस इन डाई मतलब कि दिन में दो बार, तो टू टाइम्स लेना है पेशेंट को ये टैबलेट और पाँच दिन तक, तो हो गई टोटल दस टैबलेट। और यहाँ पे भी लिखा है PRESCRIPTION के अंदर, सब्सक्रिप्शन के अंदर कि टोटल टेन टैबलेट्स आप उसको दीजिए। प्रॉपर स्ट्रेंथ लिखी है फाइव हंड्रेड एम जी, या फिर सिग्नेचर आ जाएंगे, रजिस्ट्रेशन नंबर एंड सील। तो इस तरह से ये पार्ट्स बनते हैं प्रॉपर PRESCRIPTION के। तो एरर अब कहाँ से आती है? तो whenever you go to the doctor, the doctor write the medicines on a paper, that paper is known as a prescription. कि ये पेपर के ऊपर जो दवाइयाँ लिखी जाती है उसको हम सिंपल लैंग्वेज में जो है वो पेपर आप कह सकते हैं कि दवाई का जो पर्चा आप कई बार कहते हैं, तो इसको मेडिकल टर्म्स के अंदर PRESCRIPTION कहा जाता है। And this prescription also have a some chances of error, कि ये PRESCRIPTION के अंदर भी बहुत सारे ऐसे चांसेस है, बहुत सारे ऐसे सोर्सेज है कि जिसके कारण इसके अंदर भी आ सकती है एरर्स। एरर्स हो सकती है, मिस्टेक्स हो सकती है, तो वो हम स्टडी करेंगे ये वीडियो लेक्चर में। So we'll learn about the different such source of error in this video lecture in detail. तो अब जानते हैं कौन से अलग अलग ऐसे सोर्सेस है कि जिसके कारण एरर्स आते हैं PRESCRIPTION के अंदर। तो सबसे पहले जो है that is a abbreviation. Abbreviations की जो शॉर्ट फॉर्म्स वगैरह होते हैं वो, फिर name of drug, strength of the preparation, dosage form of the drug prescribe के कौन से टाइप का डोजेस फॉर्म है, फिर राइटिंग डोज की डोज कितना है, incompatibilities, poor hand writing and patient related instruction. तो ये जो टोटल आठ सोर्सेज है कि जिसके कारण जो एरर्स है वो आ सकती है PRESCRIPTION के अंदर। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले कि एब्रीविएशन से। तो एब्रीविएशंस मतलब कि शॉर्ट फॉर्म। तो साइड में देखो आप शॉर्ट फॉर्म्स दिखे हुए हैं कि यहाँ पे एक शॉर्ट फॉर्म लिखा है क्यू, तो क्यू का मतलब होता है एवरी। उसी तरह से जो डबल एस लिखा है वो कैपिटल में, तो उसका होता है वन एंड हाफ। उसी तरह से B I D short form देखो तो बी I D का मतलब होता है ट्वाइस इन ए डे, मतलब कि दिन में दो बार। उसी तरह से बी डी लिखा है तो उसका मतलब होता है बिफोर डिनर। फिर आई वी मतलब कि इंट्रावेनस। तो ऐसे अलग अलग एब्रीविएशंस जो है वो लिखे हुए होते हैं PRESCRIPTION के अंदर। तो abbreviations present a problem in a understanding a part of the prescription order की अच्छे से जो PRESCRIPTION रीड करता है उसको ये सब एब्रीविएशंस का अच्छे से नॉलेज होना चाहिए।
अदरवाइज जो है वो एरर्स आ सकती है PRESCRIPTION के अंदर कि आपने ये शॉर्ट फॉर्म लिखा है और ये शॉर्ट फॉर्म समझो कि PHARMACIST को पता नहीं है, तो उसके कारण जो है वो एरर्स आ सकते हैं। कि लाइक एसी लिखा है तो एसी का मतलब आपको पता होना चाहिए कि बिफोर मील, खाना खाने से पहले लेना है, फिर पीसी मतलब कि आफ्टर मील। तो ये प्रॉपर एब्रीवेशंस का नॉलेज होना चाहिए। And extreme care should be taken by pharmacist in interpreting the abbreviations. So read the prescription carefully. तो ये तो हो गए कुछ मेडिकल टर्म्स के PRESCRIPTION पर के एब्रीवेशंस पर। समझो कि कोई फिजिशियन अपने खुद के कुछ ऐसे एब्रीवेशंस बनाता है तो उस वक्त अच्छे से जस्टिफिकेशन या फिर क्लैरिफिकेशंस पहले से होना चाहिए PHARMACIST के पास, कि जिससे उसको वो एब्रीवेशंस जो है वो ऑलरेडी पता हो और उसके अकॉर्डिंग टू मेडिकेशन और डायरेक्शन जो है वो दे सके वो पेशेंट को। तो सबसे पहले एरर आ सकती है एब्रीवेशन से इन ए PRESCRIPTION. दूसरा जो सोर्स है एरर का, that is a name of the drug. तो उसके अंदर जो हम लिखते हैं ना कि लुक अलाइक और साउंड अलाइक, कि सिमिलर लुक भी हो और साउंड लाइक, मतलब कि जब आप प्रोनाउंस करो तो भी एक सरखा लिखे, जैसे कि अकिमिन एंड एक्लिन। तो जब आप बोलोगे तो ऐसा लगेगा कि दोनों के जो प्रोनाउंसिएशन एज वेल एज उनके जो दोनों के जो स्पेलिंग्स है वो काफ़ी आपको ऐसे सिमिलर लगेंगे कई बार। So there are certain drugs whose name look और sound like those other drugs. Some of the example of such drugs are under. So उसके एग्जाम्पल देखिए कि जिससे आप कई बार कंफ्यूज हो सकते हैं। तो लाइक डिजिटॉक्सिन एंड डिजॉक्सिन। तो यहाँ पे देखो दोनों के जो स्पेलिंग्स देखिए कि डिजिटॉक्सिन एंड डिजॉक्सिन, तो ये ऐसे है कि लुक अलाइक साउंड अलाइक। एक बार आप समझो कि देखोगे तो आपको सिमिलर जैसा लगेगा कि डिजॉक्सिन को कई बार डिजिटॉक्सिन ऐसा आप समझ लेंगे, तो यहाँ पे एक एरर हो सकती है। सेम एक दूसरा एग्जाम्पल आप देखो तो ये प्रेडनिसोन के साथ होता है, तो प्रेडनिसोन और यहाँ पे प्रेडनिसोलोन, तो लुक अलाइक साउंड अलाइक, ये एक जो प्रॉब्लम है उसके कारण एरर आ सकती है PRESCRIPTION के अंदर। फिर दूसरा एक एग्जांपल हम देखें तो इंडोसिन एंड लिंकोसिन। तो यहाँ पे देखो इंडोसिन का जो स्पेलिंग और लिंकोसिन का स्पेलिंग, तो उसमें आपको काफ़ी सिमिलर देखने को मिलेगा, मतलब कि लुक अलाइक, मतलब कि लुक में भी सेम दिखेंगे आपको और साउंड में भी ऐसा लगेगा कि आप जब बोलोगे तो भी प्रोनाउंसिएशंस या फिर उनका जो साउंड है वो आपको सिमिलर लगेगा।
उसी तरह से डोरिडोन एंड डॉक्सीडेन, फिर पेबेलेट एंड रेबेलेट रोबेलेट करके है, एनेनोज एंड ओरिनेज। तो ऐसे look alike and sound alike जो मेडिकेशंस होते हैं कि दोनों के इफ़ेक्ट्स कम्प्लीटली डिफरेंट होते हैं, बट उनके नेम एंड स्पेलिंग जब सिमिलर होते हैं तो उस वक्त जो प्रॉपर केयरफुली prescription को आप रीड ना करें तो एरर यहाँ से आ सकती है। ऐसे ही यहाँ पे भी कुछ एग्जांपल आप देख सकते हैं कि एमियोडेरॉन करके जो मेडिसिन है और एम्लोडिपिन, तो लुक अलाइक साउंड अलाइक एमियोडेरॉन एंड एम्लोडिपिन, फिर एमारिल करके है ये एंड एमॉक्सिल, तो उसी तरह से एपोमाइन एंड एवोमाइन। तो कितने सिमिलर है आप देख सकते हैं कि ए सिमिलर आ गया, सिर्फ डिफरेंस जो है वो पी एंड we का है ये स्पेलिंग्स के अंदर कि एपोमाइन या फिर इवोमाइन। तो अगर आप अच्छे से prescription रीड नहीं करेंगे तो यह जो नेम्स होते हैं ड्रग्स से वहाँ से एरर आ सकती है। तो ये एक सेकंड रीज़न बनेगा सोर्स ऑफ एरर्स का इन prescription. तीसरा हम रीज़न देखें तो that is a strength of the preparation. तो the strength of the preparation should be written by the prescriber properly with decimal point, कि अच्छे से डेसिमल पॉइंट के साथ जो है वो स्ट्रेंथ लिखनी चाहिए कि जिससे कोई कंफ्यूजन ना हो। कि लाइक आगे जो हम देखेंगे कि if written only medicine name then confusion for pharmacist to give the strength of medicine. So proper strength और साथ में डेसिमल पॉइंट के साथ लिखना जरूरी है कि फाइव हंड्रेड एम जी और fifty point zero M G, point five M G, five milligram और फाइव हंड्रेड माइक्रोग्राम। Because ये देखो ये वाली जो टैबलेट है उसकी स्ट्रेंथ आप देखें तो zero point five M G है। फिर ये वाला जो टैबलेट है टेपांडाडोल का, उसका जो डोज आप देखो तो पचास एम जी का है। तो ज़रूरी है कि जब prescription लिखा जाता है तो उसका जो स्ट्रेंथ है प्रिपरेशन की, स्ट्रेंथ मतलब कि वो कितने एम जी के अंदर अवेलेबल होता है, कि फाइव हंड्रेड एम जी उसकी स्ट्रेंथ हुई, पचास एम जी उसकी स्ट्रेंथ हुई, फाइव हंड्रेड माइक्रोग्राम उसका स्ट्रेंथ हुआ, फाइव मिलीग्राम उसका स्ट्रेंथ हुआ। और प्रॉपर डेसिमल पॉइंट इसलिए because कि आप समझो कि इस तरह से लिखते हैं five point zero M G. अगर आपने डेसिमल पॉइंट अच्छे से नहीं लिखा तो कई बार यहाँ पे एरर ऐसी आएगी कि समझो कि इस तरह से लिखा है और ये ज़ीरो अच्छे से नहीं लिखा आपने और ऐसा लिख दिया है इस तरह से, तो उसको पाँच एम जी समझे या फिर पचास एम जी समझे, तो ये कन्फ्यूज़न हो जाएगा PHARMACIST के पास। तो प्रॉपर डेसिमल पॉइंट के साथ, तो फाइव पॉइंट ज़ीरो लिखना है तो इस तरह से ही लिखिए, पचास लिखना है तो पचास पॉइंट ज़ीरो इस तरह से लिखिए, या फिर डायरेक्टली फिफ्टी एम जी लिखिए या फिर डायरेक्टली फाइव एम जी इस तरह से आप लिख सकते हैं कि जिससे PHARMACIST के माइंड में कोई कन्फ्यूज़न प्रोड्यूस ना हो और कोई एरर ना हो PRESCRIPTION के अंदर। तो ये स्ट्रेंथ भी एक रीज़न बनती है कई बार कि अगर स्ट्रेंथ अच्छे से नहीं लिखी तो भी कन्फ्यूज़न आ सकता है PHARMACIST के माइंड के अंदर। तो प्रॉपर स्ट्रेंथ के साथ ही मेडिसिन जो है वो प्रिस्क्राइब करनी चाहिए कि जिससे कोई मेडिकेशन या फिर PRESCRIPTION एरर ना आए। चौथा हम समझे तो dosage form of the drug prescribe. Strength के बाद जो इंपॉर्टेंट चीज़ है कि डोजेस फॉर्म। कई बार क्या होता है कि मेडिकेशन सेम होती है तो many medicine are available in more than one dosage form, कि उसके अंदर रहा एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट तो सेम ही है। कि जैसे कि यहाँ पे एक देखो आप, ये पैरासीटामोल यहाँ पे है, ये भी पैरासीटामोल का है, this is also a paracetamol and ये भी पैरासीटामोल का ही फॉर्मुलेशन है। तो चारों फॉर्मुलेशन में आप देखोगे तो एक फॉर्मुलेशन है that is a tablet है, एक फॉर्मुलेशन हमारे पास जो है that is a tablet, एक फॉर्मुलेशन है वो लिक्विड डोजेस फॉर्म है कि ये वाला आप लिक्विड देख सकते हैं, ये वाले उसके टैबलेट्स देख सकते हैं। फिर इन्फ्यूज़न भी अवेलेबल है कि ये वाला इन्फ्यूज़न मतलब कि पेरेंटरली जो बॉटल लगाई लगाई जाती है, ड्रिप लगाया जाता है वो है। एंड यहाँ पे उसके आप सपोजिटरीज भी देख सकते हैं। तो जब सिर्फ PRESCRIPTION में ऐसा ही लिखा है कि ये PRESCRIPTION है और सिर्फ शॉर्ट में सिर्फ पी सी एम ऐसा लिख दिया है, कुछ स्ट्रेंथ नहीं लिखी, ना ही कौन सा डोजेस फॉर्म देना है वो नहीं लिखा, तो उस वक्त PHARMACIST के माइंड में कन्फ्यूज़न जरूर से पैदा होगा कि ये पैरासीटामोल का उसको कौन सा डोजेस फॉर्म दूँ, कि वो टैबलेट दे उसको, इन्फ्यूज़न दे, सपोजिटरी दे या फिर सिरप दे। तो ये तो सिर्फ एग्जांपल हमने पैरासीटामोल के लिए, ऐसे बहुत सारे मेडिकेशन है कि उनके एक से ज़्यादा डोजेस फॉर्म अवेलेबल होते हैं। ऐसे ही जो एसिक्लोफेनेक है या फिर डाइक्लोफेनेक के जो टैबलेट्स होते हैं तो उसके भी सभी टाइप के डोजेस फॉर्म अवेलेबल होते हैं कि डाइक्लोफेनेक की टैबलेट भी अवेलेबल होती है, डाइक्लोफेनेक की जेल अवेलेबल होती है, उसका स्प्रे भी अवेलेबल होता है एंड उसका जो है वो इंजेक्शन फॉर्म भी अवेलेबल होता है। तो उस वक्त कौन सा डोजेस फॉर्म दे वो PHARMACIST के माइंड में कंफ्यूजन हो सकता है। So the pharmaceutical form of the product should be written on the prescription in order to avoid the confusion in the mind of pharmacist. के PHARMACIST के माइंड में कोई कंफ्यूजन ना हो उसलिए खास लिखना चाहिए कि पैरासीटामोल लिखा है तो उसके ब्रैकेट में आप लिख सकते हैं कि टैबलेट लिख सकते हैं, सपोजिटरी है तो सपोजिटरी लिख सकते हैं, इन्फ्यूज़न देना है तो इन्फ्यूज़न अच्छे से लिखना होना चाहिए, तो वहाँ से कोई एरर नहीं आएगी PRESCRIPTION के अंदर। फिर बात आती है डोज ऑफ मेडिकेशन। अब मेडिसिन सेम है कि लाइक उसमें से कंफर्म हो गया है कि टैबलेट आपको देनी है, बट टैबलेट में भी अलग अलग डोजेस फॉर्म के सेम डोजेस फॉर्म के अंदर भी अलग अलग उसके डोज होते हैं, कि जैसे कि हाई डोज और लो डोज। अब देखो यहाँ पे एक एग्जांपल है मेटफॉर्मिन के जो टैबलेट का तीन तीन आपके पास अलग अलग एग्जाम्पल हैं। तो मेटफॉर्मिन का जो फर्स्ट आप ये डोजेस फॉर्म देख रहे हैं तो उसमें लिखा है एस आर, मतलब कि सस्टेन रिलीज। तो सस्टेन रिलीज में क्या लिखा है कि उसकी डोज है पाँच सौ एम जी का टैबलेट है ये, कि यहाँ पे देखो ये पाँच सौ लिखा है, ये सात सौ पचास का है सेकंड, एंड सेम टैबलेट का स्ट्रेंथ नीचे वाले में आठ सौ पचास एम जी है। तो आपके पास ये तीन अलग है कि सिर्फ PRESCRIPTION में मेटफॉर्मिन टैबलेट लिखा है, बट समझे कि डोज नहीं लिखा तो भी PHARMACIST के माइंड में कंफ्यूजन आ सकता है। So proper dose and type of dosage form must be written to avoid error and confusion कि कौन सा डोज और कौन सा डोजेस फॉर्म। अब डोजेस फॉर्म मतलब कि टैबलेट है, कैप्सूल है, वो हो गए, एज वेल एज जो नॉर्मल डोजेस फॉर्म हो सकता है, सस्टेन रिलीज डोजेस फॉर्म होते हैं and extended release dosage form. तो इसी तरह टैबलेट में ही बहुत सारे अलग अलग टाइप के डोजेस फॉर्म है, तो वो भी अच्छे से लिखा होना चाहिए कि यहाँ पे आप लेबल देखोगे तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पे सस्टेन रिलीज लिखा हुआ है। तो सस्टेन रिलीज टैबलेट है मतलब कि उसकी इफेक्ट अलग तरीके से होगी, एक्सटेंडेड रिलीज है तो वो अपनी इफेक्ट अलग तरीके से दिखाएगा, और ये वाला आठ आठ सौ पचास एम जी का मतलब कि वो काफ़ी हाई डोज कह सकेंगे। तो हाई डोज या फिर लो डोज में देना है, कौन सा डोजेस फॉर्म पेशेंट को देना है एंड कौन सा डोज, वो भी अच्छे से PRESCRIPTION के अंदर लिखा होना चाहिए कि जिससे आप अवॉइड करवा सके एरर एंड कन्फ्यूज़न। तो ये पॉइंट के ऊपर खास अच्छे से ध्यान रखना चाहिए कि जिससे एरर ना आ सके PRESCRIPTION के अंदर। फिर बात आती है इनकम्पेटिबिलिटीज़ की, मतलब कि ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस या फिर ड्रग एक्सिपिएंट इंटरेक्शंस कई बार होते हैं। तो इनकम्पेटिबिलिटी मतलब कि it is essential to check that there are no any type of pharmaceutical or therapeutic incompatibilities or drug drug interaction in a medication which are prescribed to the patient.
So prescribe preparation and that different medicines prepare prescribe for the same patient do not interact with each other to produce any harm to the patient. तो यहाँ पे क्या है, एक सिंपल कॉन्सेप्ट है। देखो कि लाइक कई बार आप PRESCRIPTION में देखते हैं कि एक से ज़्यादा मेडिकेशंस जो है वो प्रिस्क्राइब होती है कि यहाँ पे एक PRESCRIPTION है, तो ये PRESCRIPTION समझो कि जिसके लिए लिखा है उसमें एक लिखा है कि पीसीएम मतलब कि पैरासीटामोल भी लिखा है, फिर उसके अंदर फेमोटिडिन भी लिखी है, उसके बाद वहाँ पे लिखा हुआ कि एजिथ्रोमाइसिन का भी लिखा हुआ है, और फिर एक चौथी टैबलेट है उसके अंदर कि लाइक सीपीएम का भी लिखा है कि क्लोरफेनारामाइन। तो यहाँ पे एक ही पेशेंट को कि पेशेंट जो है एबीसी करके कोई, तो उसको ये चार अलग अलग टैबलेट्स जो है वो प्रिस्क्राइब किए गए। तो पैरासीटामोल भी है, फेमोटिडिन है, एजिथ्रोमाइसिन है एंड सीपीएम के जिसको हम कहते हैं क्लोरफेनारामाइन। तो ये टोटल चार अलग अलग टैबलेट्स हो गए। तो हम कह सकेंगे कि चार अलग अलग मेडिकेशन है कि डिफरेंट मेडिकेशन हो गई। अब समझो कि ये चारों मेडिकेशन पेशेंट एक ही टाइम पे लेता है और सभी के अंदर ऐसा लिखा है कि वन ज़ीरो वन इस तरह से लिखा लिखा है कि एक मॉर्निंग में, फिर दोपहर में नहीं लेनी और रात को लेनी, और ये चारों के आगे इस तरह से लिखा है। तो ये चारों टैबलेट एक साथ लेने से कोई प्रॉब्लम होना नहीं चाहिए कि पैरासीटामोल की ना ही फेमोटिडिन के साथ, फेमोटिडिन की एजिथ्रो या फिर एजिथ्रो के सीपीएम, या फिर ये चारों के बीच में कोई इंटरेक्शंस होनी नहीं चाहिए। अगर समझे कि ये चार है उसके बजाय सिर्फ हम दो कर देते कि लाइक पैरासीटामोल एंड फेमोटिडिन, तो ये दोनों के बीच में कोई इंटरेक्शंस नहीं होनी चाहिए कि जिसको हम कहते हैं ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस। Because क्या होगा कि समझो कि ये दो मेडिकेशन को इंटरेक्शंस करती है और उसके कारण कोई साइड इफेक्ट प्रोड्यूस होती है, तो उसके कारण पेशेंट के लिए क्या हो जाएगा, हार्मफुल हो जाएगा। तो it may produce any harm to the patient. तो ऐसा ना हो, इसलिए पहले से ही अच्छे से चेक करके मेडिकेशन देनी चाहिए कि जिससे कोई ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस ना हो या फिर कोई इनकम्पेटेबिलिटी के प्रॉब्लम ना हो। मतलब कि जो भी मेडिकेशन या फिर एक से ज़्यादा मेडिकेशंस आप प्रिस्क्राइब कर रहे हैं वो एक दूसरे के साथ इंटरेक्शंस ना करनी चाहिए। तो ये एक पॉइंट खास ध्यान रखना है। तो उसके एग्जाम्पल आप देखो यहाँ पे, तो जैसे कि डिजॉक्सिन है तो डिजॉक्सिन के साथ फ्यूरोसेमाइड जब कॉम्बिनेशन में होती है तो ये हो गया ड्रग वन और ये हो गई दूसरी ड्रग नंबर टू। अब ये दोनों ड्रग्स PRESCRIPTION के अंदर लिखी है, तो अब ये दोनों के प्रॉब्लम ये है तो ये इंटरेक्शन होती है, और ये दोनों के इंटरेक्शन के कारण क्या होता है, हाइपोकैलेमिया होता है and may increase the risk for digitalis intoxication. तो ये जो डिजॉक्सिन है उसका क्या होता है कि increase the risk of digitalis intoxication. उसी तरह से जब नाइट्रोग्लिसरीन के साथ कॉम्बिनेशन में सिल्डेनाफिल गलती से दी जाती है तो क्या करता है, increase the risk of hypotension. Hypotension मतलब कि ब्लड प्रेशर जो है वो कम हो जाना। तो अगर ये दो कॉम्बिनेशन आपने गलती से बना दी तो क्या हो सकता है, पेशेंट के जो ब्लड प्रेशर है वो अचानक से डाउन हो सकता है। उसी तरह से स्पायरोनोलैक्टोन ड्रग है, उसके साथ पोटेशियम क्लोराइड मिक्स कर दिया तो हाइपोकैलेमिया हो सकता है। वेरापामिल के साथ एटेनोलॉल मिक्स हो गई, या फिर ये दोनों को एक साथ प्रिस्क्राइब किया गया है तो ब्रेडिकार्डिया हो सकता है एंड हाइपोटेंशन मतलब कि ब्लड प्रेशर रिड्यूस हो सकता है। एंड वारफेरिन के साथ समझो कि एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड दे दिए तो इंक्रीज हो सकता है ब्लीडिंग। तो ऐसे प्रॉब्लम्स होते हैं, इसलिए ज़रूरी होता है कि प्रॉपर केयरफुली PRESCRIPTION को लिखा जाए और ये सब पॉइंट्स को ध्यान रखा जाए कि कोई इनकम्पेटिबिलिटी ना हो या फिर कोई ड्रग ड्रग इंटरेक्शन ना हो, because यहाँ पे जो गलती हो गई तो ये सबसे बड़ी मिस्टेक की जाएगी, सबसे बड़ा एरर कहा जाएगा PRESCRIPTION के अंदर। तो ये खास आप ध्यान रखने। तो ये एक सिक्स नंबर का मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है, source of error in a prescription. फिर बात आती है पुअर हैंड राइटिंग की। तो यहाँ पे जो एक साइड में एक सैम्पल PRESCRIPTION देख रहे हैं, तो यहाँ पे जो हैंड राइटिंग है वो आप देख सकते हैं कि जो हैंड राइटिंग हम कह सकते हैं कि काफ़ी पुअर हैंड राइटिंग है। अब ऐसे पुअर हैंड राइटिंग होगी तो कई बार उसको रीड करने में काफ़ी डिफ़िकल्टीज होते हैं। तो hand writing is also the one of the important thing in a prescription, and poor handwriting is also responsible for prescription error as well as the medication error in healthcare. So it must be proper readable by pharmacist so he and she can give proper medication to the patient. तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब प्रॉपर हैंड राइटिंग लिखी होगी तो जो PHARMACIST है उसको अच्छे से रीड कर पाएंगे। सो प्रॉपर रीडेबल हो ऐसा PRESCRIPTION लिखना चाहिए कि जिससे आप मेडिकेशन एरर को एज वेल एज जो PRESCRIPTION एरर है उसको मिनिमाइज कर सके, because poor hand writing कई बार रिस्पॉन्सिबल बनता है इस टाइप के मेडिकेशन एरर का as well as prescription error का हेल्थ केयर्स के अंदर। तो यहाँ पे सबसे पहले केयर रखनी चाहिए कि जो हैंड राइटिंग है वो इस तरह से हो को प्रॉपर रीडेबल हो, वो अच्छे से रीड हो सके और PHARMACIST के माइंड में कोई कन्फ्यूजन ना हो, because कि इसको क्या इंटरप्रिटेशन करेंगे कि ये वाला लाइन है, फिर ये कुछ लिखा है, ये नीचे वाला है, तो ये जो है वो कम्प्लीटली अनरीडेबल हम कह सके, उसको आप अच्छे से रीड ही नहीं कर पाएंगे। तो रीड नहीं होगा तो आप किस तरह से मेडिकेशन जो है वो पेशेंट को देंगे। तो ज़रूरी है कि प्रॉपर अच्छे से हैंड राइटिंग के अंदर लिखना चाहिए ये PRESCRIPTION. फिर हम देखें तो एरर्स इन prescription आ सकती है इंस्ट्रक्शंस में से कि जो इंस्ट्रक्शन फॉर पेशेंट, तो the quantity and amount of the drug to be taken, frequency, time of administration, route of administration, वो सब अच्छे से लिखना होना चाहिए कि लाइक ड्रग है तो ड्रग कौन सी है, तो एमॉक्सिसिलिन है, स्ट्रेंथ कितनी तो दो सौ पचास एम जी, कौन सा डोजेस फॉर्म देना है तो टैबलेट देखो पीछे लिखा है कि दो सौ पचास एम जी का स्ट्रेंथ। तो देखो कि ड्रग टू बी टेकन कौन सी ड्रग लेनी है, उसके फ्रीक्वेंसी, तो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी लिख दी है कि T I D three times a day, सात दिन तक लेना है तो वो फ्रीक्वेंसी लिख दी है। रूट लिख दिया है पी ओ, तो पी ओ का मतलब होता है ओरल रूट से लेना है। टैबलेट डोजेस फॉर्म है पेशेंट के लिए, डिस्पेंस कितनी करनी है वो लिख दिया है कि बयालीस टैबलेट्स पेशेंट को देनी है, वो यहाँ पे लिखा हुआ है। टाइमिंग ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन लिख दिया है कि ओरल रूट से लेना है पेशेंट को। उसके बाद रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन लिख दिया एंड स्ट्रेंथ कि कितनी स्ट्रेंथ है should be clearly given in the prescription so as to avoid any confusion, कि कंफ्यूजन ना हो इसलिए ये सभी पॉइंट अच्छे से लिखने चाहिए। एंड जैसे कि लाइक बी डी, तो बी डी का मतलब होता है two times a day, before meal, after meal, ऐसे प्रॉपर इंस्ट्रक्शन जो है वो लिखे होने चाहिए कि जिससे कोई कंफ्यूजन ना हो और प्रॉपर इंस्ट्रक्शन जो है वो डिलीवर हो सके पेशेंट तक। तो ये थे टोटल आठ ऐसे सोर्सेज के जिसके कारण एरर आ सकती है PRESCRIPTION के अंदर। तो अब आपके माइंड में ये सवाल ज़रूर से आना चाहिए कि एनी सॉल्यूशन फॉर this, कि ये जो एरर्स आते हैं PRESCRIPTION के अंदर तो उसका सॉल्यूशन क्या है। तो उसका सॉल्यूशन मौजूद है और वो है कि ई PRESCRIPTION. तो ई PRESCRIPTION जो है कि जो डिजिटली हम लिखते हैं कि कंप्यूटराइज जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं उसको यूज़ करके ये ई प्रिस्क्रिप्शंस जो है वो लिखे जाते हैं। So now in digital and technology time we can use this type of e prescription कि जिससे कोई मेडिकेशन एरर भी ना हो या फिर कोई PRESCRIPTION एरर भी ना आए। कि यहाँ पे क्या होता है, यूजुअली प्रॉपर एक सॉफ्टवेयर बनाया होता है, तो ये आप देख सकते हैं कि ये जो सॉफ्टवेयर का नाम भी यहाँ पे लिखा है और यहाँ पे प्रॉपर जो मेडिकेशंस के नाम है उसके स्ट्रेंथ वगैरह है, क्वांटिटी और प्रॉपर उसके बेसिस पे इवन ड्रग ड्रग इंटरेक्शन हो रही है या नहीं वो भी दिखाएगा। और जितने भी सोर्सेज है एरर के वो सब यहाँ पे जो है वो मिनिमाइज हो जाते हैं और इस तरह से प्रॉपर आपको कॉम्प्यूटराइज PRESCRIPTION मिलता है कि जिसके अंदर प्रॉपर ये मेडिकेशंस के अच्छे से नाम लिखे हुए होते हैं, प्रॉपर स्ट्रेंथ आपको रीड करने को मिलती है और अगर कोई इंटरेक्शंस हो रही है तो भी ये सॉफ्टवेयर आपको अच्छे से जो है वो इन्फॉर्मेशन देता है। तो ये है source of error of prescription और उसका सॉल्यूशन की ये PRESCRIPTION जो है वो उसके लिए बेस्ट ऑप्शन है कि जिससे हम ये PRESCRIPTION एरर्स को मिनिमाइज करवा सकते हैं। तो अपकमिंग लेक्चर्स में हम ई PRESCRIPTION के बारे में भी सीखेंगे कि डिटेल में कि किस तरह से ई PRESCRIPTION जो है वो तैयार किया जाता है।
तो ये सब अलग अलग क्वेश्चंस जो आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं वो ये टॉपिक में से पूछे जाते हैं कि लाइक किस तरह से PRESCRIPTION को हैंडलिंग किया जाता है, PRESCRIPTION के अलग अलग पार्ट्स, source of error, फिर मॉडर्न मेथड ऑफ प्रिस्क्राइबिंग क्या है, PRESCRIPTION के कौन से एरर्स वगैरह है, और label diagram of sample prescription की एक PRESCRIPTION का आपको अच्छे से लेबल डायग्राम ड्रॉ करना होता है कि जो हमने ये वीडियो लेक्चर में भी मैंने एक बहुत सारे अलग अलग सैम्पल PRESCRIPTION आपको दिखाए, तो वो में से कोई भी आप ड्रॉ कर सकते हैं। So thank you for watching this lecture. Access कर सकते हैं study material, test series and video lecture. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप्स को। एक्सेस करिए study material, test series and video lecture on PHARMAROCKS mobile application. तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड करिए एंड्रॉयड एप्लीकेशन, आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। Good luck and all the best.